डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। O levels accounting में हमारा चैप्टर था जिसका नाम था डबल एंट्री सिस्टम, और आज हम इसमें कुछ रिकॉर्डिंग की बात करेंगे। देखिए, इससे पहले हमने जो कुछ भी बातें की हैं चैप्टर नंबर वन में accounting equation के हवाले से, उसमें हमने कुछ भी रिकॉर्डिंग नहीं की है। देखिए, रिकॉर्डिंग में और कैलकुलेशन में डिफरेंस होता है। आपने जब accounting की डेफिनेशन पढ़ी थी तो उस डेफिनेशन में जो सबसे पहला एलिमेंट था वो था रिकॉर्डिंग। ठीक है, तो रिकॉर्डिंग का मतलब होता है कि कारोबार में होने वाले मामलात को हमें कहीं ना कहीं रिकॉर्ड करना है, कहीं ना कहीं लिखना है। तो डबल एंट्री सिस्टम भी उसी चीज़ के ऊपर बेस करता है कि रिकॉर्डिंग कैसे करनी है, उसकी क्लासिफिकेशन कैसे करनी है, उसकी समराइजिंग कैसे करनी है, देन सो ऑन। तो अभी हम बात करेंगे कि भाई अगर accounting में यानी कारोबार में अगर कुछ मामलात होते हैं तो उसे हमें किस तरह से डील करना है, डबल एंट्री सिस्टम में कैसे उसको लेकर चलना है। तो आज हम बात करेंगे एसेट्स और capital के बारे में कि एसेट्स और capital किस तरह से कारोबार में लिखे जाएंगे। तो ये उम्मीद है आपको याद होगा कि ये हमने डिस्कस किया था rules of debit and credit पिछले लेक्चर में। ठीक है, इसको अच्छे तरीके से माइंड में रखिएगा। अब मैं यहाँ पर कुछ ट्रांजैक्शंस लिखूंगा जिन्हें हमें यहाँ पर रिकॉर्ड करना है। ये लेफ्ट पेज है, उम्मीद है आपको याद होगा लेफ्ट पेज के मायने क्या है, डेबिट, और ये राइट पेज है, राइट पेज के मायने क्या है, क्रेडिट। ठीक है, अच्छा, पहली ट्रांजैक्शन मैं यहाँ पर लिखता हूँ जैसे लिखा हुआ है जनवरी first, Mister X began business, he opened a business bank account and invested eighty thousand dollars as capital. ज़रा कहानी को अच्छे तरीके से समझेगा। मिस्टर एक्स एक बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, कारोबार शुरू करना चाहते हैं। फर्स्ट जनवरी को वो अपने घर गए, अपने घर से एटी थाउजेंड डॉलर्स लेकर आए और लाकर उन्होंने ऑफिस में रखने के बजाय उन्होंने वो पैसा कारोबार के बिजनेस के बैंक अकाउंट में जमा करवा दिया। और मालिक क्योंकि पैसा कारोबार में क्या कर रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है, तो मालिक की इन्वेस्टमेंट के लिए उन्होंने लफ्ज़ का इस्तेमाल कर लिया capital का। ये बात हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि मालिक जो पैसा कारोबार में इन्वेस्ट करता है उसे हम कहते हैं capital. आपने accounting equation में जो पढ़ा था ना, बस वही सारी बातें हम यहाँ पर दोबारा से डिस्कस करेंगे, बस उससे एक स्टेप थोड़ा सा हम और आगे बढ़ जाएंगे। अब देखिए क्या हो रहा है, मालिक अपने घर से पैसा लेकर आया, पैसा लाकर उसने कारोबार के बैंक अकाउंट में वो पैसा इन्वेस्ट कर दिया। जब वो पैसा लेकर नहीं आया था तो मालिक का जो बैंक अकाउंट था बिजनेस का, वो कितना था, वो ज़ीरो था, बैंक अकाउंट खाली था। लेकिन अब मालिक के बैंक अकाउंट में एटी थाउजेंड डॉलर्स आ गए। इट मीन्स के मालिक के बैंक अकाउंट पे इफेक्ट पड़ रहा है। ऐसा ही है, बिल्कुल इफेक्ट पड़ रहा है। और मालिक का जो बिजनेस का बैंक अकाउंट है, पहले वो ज़ीरो था, अब उसमें एटी थाउजेंड डॉलर्स आ गए। इट मीन्स के बैंक अकाउंट इंक्रीज हो गया, बढ़ गया। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो क्या लिखता हूँ मैं, मैं लिखता हूँ बैंक अकाउंट। ठीक है, बैंक पे इफेक्ट पड़ रहा है। बैंक बाय नेचर क्या है, एसेट है, और एसेट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। बिल्कुल ऐसे ही ना, पहले बैंक अकाउंट में कोई पैसा नहीं था, लेकिन अब बैंक अकाउंट में एटी थाउजेंड डॉलर्स मौजूद है। इट मीन्स के बैंक इंक्रीज हो गया, बैंक एसेट है, एसेट इंक्रीज हो गया। यहाँ देखिए रूल क्या कहता है, एसेट इंक्रीज हो रहा है। अगर एसेट इंक्रीज हो रहा है तो कहाँ लिखना चाहिए, डेबिट पे, यानी लेफ्ट पेज पर हमें लिखना चाहिए। ठीक है, खैर दूसरा इफेक्ट किस पे पड़ रहा है? मालिक के capital पे। तो खुद सवाल में कह रहे हैं, और अगर ना भी कहें तो मैंने आपको बताया था कि मालिक जो पैसा कारोबार में इन्वेस्ट करेगा, मालिक की इन्वेस्टमेंट को हम क्या कहते हैं? capital कहते हैं। और capital खुद ही capital है वैसे तो, लेकिन ये इसका जो हेड है वो उसे आप क्या कह सकते हैं? ओनर्स इक्विटी भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ओनर्स इक्विटी क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है। पहले मालिक की कोई इन्वेस्टमेंट नहीं थी कारोबार में, लेकिन अब मालिक की इन्वेस्टमेंट है 80,000 है, तो capital क्या हो गया? इंक्रीज हो गया, ठीक है। एसेट यानी बैंक भी इंक्रीज हो गया और capital भी इंक्रीज हो गया। ये सारी बातें हम accounting equation के चैप्टर में तफसील से डिस्कस कर चुके हैं। अब क्या होगा, बैंक एसेट है, एसेट इंक्रीज हो रहा है। रूल ये कहता है कि एसेट अगर इंक्रीज हो जाए तो कहाँ लिख दीजिएगा? लेफ्ट पेज पर रिकॉर्ड कर दीजिएगा। तो ठीक है भाई, डेबिट पेज पर यानी लेफ्ट पेज पर रिकॉर्ड कर देना, डेबिट साइड पर। और, अ, capital ओनर्स इक्विटी है, ओनर्स इक्विटी इंक्रीज हो रही है, capital या ओनर्स इक्विटी अगर इंक्रीज हो जाए तो कहाँ रिकॉर्ड कर दीजिएगा? क्रेडिट यानी कि राइट पेज पर। यह है मेरा राइट पेज, रिकॉर्ड कर दिया। It means के मैं बैंक को रिकॉर्ड करूंगा अपने रजिस्टर के लेफ्ट पेज पर और capital को मैं रिकॉर्ड करूंगा अपने रजिस्टर के राइट पेज पर रिकॉर्ड करूंगा। सही जनाब, ये कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा कि बैंक लेफ्ट पेज, बैंक अब जब कारोबार में हम लिखेंगे ना, ऐसे नहीं लिखेंगे कि बैंक एसेट है, एसेट बढ़ रहा है, नो, इस तरह से नहीं लिखा जाएगा। सिंपल बैंक डेबिट, अंडरस्टूड है कि बैंक अगर डेबिट में है it means के बैंक बढ़ रहा है। कैसे पता? बैंक एसेट है और एसेट जब बढ़ता है तभी कहाँ लिखा जाता है? डेबिट साइड पर। तो जो अकाउंटेंट्स होते हैं, जो कारोबार के जो इन तमाम मामलात में मौजूद होते हैं, उन्हें पता होता है कि अगर बैंक डेबिट साइड पर है it means के बैंक ऑब्वियसली इंक्रीज हो रहा होगा जब भी डेबिट साइड पर आया है। इसी तरीके से capital, आप ऐसे ही लिखें capital जो है वो हमारा इंक्रीज हो रहा है 2 लाख रुपए से, no, simply capital credit page पर इन अंडरस्टूड है कि capital अगर क्रेडिट हो रहा है तो इस it means कि capital क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ठीक है भाई, तो ये अंडरस्टूड सी बात होती है, यानी किसी भी चीज़ के साथ हम accounting में इंक्रीज या डिक्रीज नहीं लिखेंगे। हम कैसे लिखेंगे? डेबिट और क्रेडिट। डेबिट और क्रेडिट ही उसकी इंक्रीज या डिक्रीज की पहचान होगी कि अगर डेबिट पेज पर लिखा हुआ है it means कि वो चीज़ इंक्रीज हो रही है, एसेट इंक्रीज हो रहा है, और अगर capital credit पेज पर लिखा है it means कि वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ठीक है भाई, आते हैं नेक्स्ट ट्रांजेक्शन पर चलते हैं। जनवरी 2, furniture sorry fixtures and equipment costing $30,000 were bought and paid for by check. आपने फिक्सचर्स और इक्विपमेंट यानी कि फिक्सचर्स के बारे में पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं आपको, और इक्विपमेंट तो आपको पता ही है, कंप्यूटर वगैरह। तो फर्नीचर और इक्विपमेंट यानी कंप्यूटर वगैरह आपने ख़रीदा है, बाय किया है, costing $30,000 and paid for by cheque, और उसके बदले आपने चेक के ज़रिए जो है वो पेमेंट कर दी है। तो पहले ज़रा सोचते हैं कि क्या-क्या अकाउंट हमारे इसमें इन्वॉल्व हैं। सबसे पहली चीज़ कि आपने फर्नीचर और सॉरी फिक्सचर्स और इक्विपमेंट, एक ही बात है, फर्नीचर भी इस, उसी कैटेगरी के हैं। तो आपने फर्नीचर और इक्विपमेंट बाय किया है। फर्नीचर और इक्विपमेंट क्या है, बहुत अच्छे तरीके से आपको याद होना चाहिए कि फर्नीचर और इक्विपमेंट हमारे लिए बाय नेचर एसेट है।
ठीक है भाई। और एसेट क्योंकि आप बाय कर रहे हैं तो आपके पास एसेट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ फर्नीचर और इक्विपमेंट दोनों क्या है, एसेट हैं, और एसेट हमारे पास क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। खरीद कर लेकर आए तो आपके पास इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और इसके बदले आपने पेमेंट कर दी, चेक दे दिया। क्या दिया है, चेक दिया है। तो जब चेक देंगे तो जिसको हम चेक दे रहे हैं उसको हम पेमेंट कर रहे हैं। पेमेंट करने का मतलब ये हो गया कि हमारे पास से पैसा जा रहा है, लेकिन हम ऑफिस से पैसा निकाल कर नहीं दे रहे, बल्कि हम चेक दे रहे हैं। तो इट मीन्स के पैसा हमारे बैंक अकाउंट से जाएगा, तो हमारे बैंक अकाउंट पे इफेक्ट पड़ेगा। और बैंक अकाउंट हमारे लिए क्या है, बैंक भी हमारे लिए एसेट है। और जब हम बैंक से, हमारे बैंक में पिछली ट्रांजैक्शन में कितने डॉलर आते थे, एटी थाउजेंड आए थे, उसमें से थर्टी थाउजेंड डॉलर अगर हम पे कर देते हैं तो हमारा बैंक डिक्रीज हो जाएगा। तो बैंक एसेट है और एसेट डिक्रीज हो गया। इट मीन्स कि मेरे एक एसेट पे इफेक्ट पड़ रहा है और मेरे दूसरे एसेट पे भी इफेक्ट पड़ रहा है। मेरा एक एसेट इंक्रीज हो रहा है जबकि दूसरा एसेट मेरा डिक्रीज हो रहा है। अब कानून की किताब में क्या लिखा है, ये है कानून की किताब, ठीक है भाई। इस कानून की किताब में देखिए क्या लिखा हुआ है कि एसेट अगर कोई सा इंक्रीज हो जाए, कोई भी एसेट अगर इंक्रीज हो जाए तो वो लेफ्ट पेज पर लिख दीजिएगा, यानी फर्नीचर और इक्विपमेंट को रजिस्टर के लेफ्ट पेज पर लिखा जाएगा। लेफ्ट का मतलब क्या हो गया भाई, डेबिट हो गया। और कोई एसेट अगर डिक्रीज हो जाए, एसेट अगर डिक्रीज हो जाए तो क्रेडिट यानी कि राइट पेज पर लिख दीजिएगा। कौन सा एसेट डिक्रीज हो रहा है, मेरा बैंक डिक्रीज हो रहा है, तो बैंक को अपने रजिस्टर के राइट पेज पर लिख दूंगा। सही है जनाब। तो कुछ इस तरह से लिखा जाएगा कि फिक्सचर्स एंड इक्विपमेंट को लेफ्ट पेज पर लिखा जाएगा और बैंक को राइट पेज पर लिखा जाएगा। सिंपल इतनी सी बात होती है, ठीक है। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन पर चलते हैं। A short term loan of ten thousand was received from A B loans. आपने किसी से टेन थाउजेंड डॉलर्स का जो है वो लोन रिसीव किया है, ठीक है, और कर्जा लिया आपने, ऑब्वियसली सिंपल सी बात है, जिससे लोन ले रहे हैं उसका नाम है ए बी लोन, कोई इदारा है जिससे आप लोन ले रहे हैं। अच्छा भाई, जब आप किसी से लोन लेते हैं शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म का मतलब होता है कि जिसे हमें एक साल के अंदर अंदर पे ऑफ करना है। जब हम किसी से लोन लेते हैं तो वो लोन के बदले हमें क्या देगा, वो लोन के बदले हमें पैसा देगा। तो हमारे पास पैसा आएगा, अगर हम किसी से लोन लेते हैं तो हमारे पास पैसा आएगा, ठीक है। तो पैसा, अच्छा ये भी बात बता दूं, जब आप बैंक से जाकर लोन लेते हैं ना तो बैंक आपके हाथ में पैसा नहीं देता, बल्कि बैंक वाला आपके बैंक अकाउंट में ही लोन के पैसे जो है वो ट्रांसफ़र करता है। जितना लोन आपको चाहिए होगा, कभी भी बैंक वाला आपके हाथ में पैसा नहीं देता। तो अगर मैं बैंक से जाकर लोन लेता हूँ, जैसे ए बी लोन है, इससे जाकर मैं अगर लोन लेता हूँ तो वो मेरे हाथ में पैसा नहीं देगा, बल्कि वो मेरे बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करेगा। और अगर मेरा बैंक अकाउंट नहीं है तो पहले वो मेरा बैंक अकाउंट ओपन करेगा अपने ही बैंक में और फिर उस अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करेगा। फिर मेरी मर्ज़ी कि मैं जितना डॉलर जो है वो एक वक्त में निकालूं, दो वक्त में निकालूं, जैसे मुझे आसानी होगी वो मुझ पर डिपेंड करता है। लेकिन बैंक वाला कभी भी लोन आपके हाथ में नहीं देगा। चलें, तो बैंक ने मुझे लोन दिया और लोन जो है वो उसने मेरे बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया, तो मेरे बैंक में पैसा आ गया, बढ़ गया, ठीक है भाई। बैंक क्या है, बैंक एसेट है और मेरा एसेट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अच्छा भाई, दूसरी बात यह है कि जब तक मैंने लोन नहीं लिया था, क्या मुझ पर कोई ज़िम्मेदारी थी? नहीं, मैं आज़ाद था, सारे पैसे मेरे थे, मेरी मर्ज़ी जो चाहे करूँ। लेकिन अब मेरे सर पर एक बोझ सा आ गया, यार मैंने ए बी लोन से टेन थाउजेंड का लोन ले लिया, अब मुझ पर एक ज़िम्मेदारी सी हो गई, एक सर पर एक बोझ सा आ गया, भारी भारी सा लगता है मुझे। तो ए बी लोन्स जिससे मैंने ये लोन लिया है, ये मेरे लिए क्या है? ये मेरे लिए क्रेडिटर है, यानी सप्लायर है जिससे मैंने, यानी कि <laughs> सॉरी सप्लाई कर रहा हूँ, ये मेरे लिए क्रेडिटर है जिससे मैंने लोन लिया है, ठीक है। तो मुझ पर लाइबिलिटी आ गई है, जिम्मेदारी आ गई है, है ना। लाइबिलिटी इसी को कहते हैं जिम्मेदारी। तो पहले मुझ पर कोई जिम्मेदारी नहीं थी, लेकिन अब मुझ पर जिम्मेदारी है। अच्छा, जब हम लोन लेते हैं या किसी से उधार, किसी का उधार अगर हम पर होता है और अगर उस उधार देने वाले का जिसने हमें उधार दिया है, अगर उसका नाम दिया जाता है, चाहे बिजनेस का हो चाहे उस शख्स का नाम हो, तो हम यहाँ पर उसका नाम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाएगा ए बी लोन्स, ये हमारे लिए क्या है, लाइबिलिटी है। और हम पर लाइबिलिटी क्या हो गई, इंक्रीज़ हो गई, हम पर जिम्मेदारी बढ़ गई। पहले हम पर कोई जिम्मेदारी नहीं थी, हम आज़ाद थे, बिल्कुल तन तनहा घूमते थे, मर्जी है जो चाहे करो। लेकिन जैसे अब हमने दस हज़ार डॉलर का लोन लिया, अब हम पर एक जिम्मेदारी आ गई है कि हमें इस शख्स को, जिस ये इदारे को हमें, या इस बैंक को हमें ये दस हज़ार डॉलर कभी ना कभी लौटाने पड़ेंगे, ठीक है भाई। तो कानून की किताब क्या कहती है कि बैंक एसेट है, एसेट हमारे इस ट्रांजेक्शन के मुताबिक क्या हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है। तो एसेट अगर इंक्रीज़ हो जाए तो कहाँ लिख दीजिएगा, डेबिट यानी लेफ्ट पेज पर। इसी तरीके से ए बी लोन्स क्या है, लाइबिलिटी है। पहले हम पर कोई लाइबिलिटी नहीं थी, लेकिन अब हम पर लाइबिलिटी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। और अगर कानून की किताब ये कहती है कि लाइबिलिटी अगर इंक्रीज हो जाए तो कहाँ रिकॉर्ड कर दीजिएगा, क्रेडिट साइड पर यानी राइट पेज पर, ठीक है। यानी बैंक को हम लिखेंगे लेफ्ट पेज पर और ए बी लोन्स को हम लिखेंगे राइट पेज पर। और जो अकाउंटेंट होंगे उन्हें फ़ौरन बात समझ आएगी कि बैंक डेबिट क्यों होता है और लोन क्रेडिट क्यों होता है, ठीक है भाई। <clears throat> इसके बाद a motor vehicle costing nine thousand was bought and paid for by cheque. बिल्कुल सेम ट्रांजैक्शन जो आपने अभी इक्विपमेंट बाय किया था ना, बिल्कुल वही ट्रांजैक्शन है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वहाँ पर इक्विपमेंट बाय किया था और यहाँ पर आप मोटर व्हीकल बाय कर रहे हैं, ठीक है जनाब। तो मोटर व्हीकल आप बाय कर रहे हैं, मोटर व्हीकल क्या है इनमें से, मोटर व्हीकल एसेट है। और एसेट आपके पास जब आप बाय कर रहे हैं तो आपके पास एसेट आ रहा है, यानी हमारे पास एसेट इंक्रीज हो रहा है। तो मैं इसको लिख देता हूँ, मोटर व्हीकल एसेट है, एसेट इंक्रीज हो रहा है। और जिससे मैंने बाय किया है उसको मैंने उसी वक्त चेक दे दिया, चेक के थ्रू पेमेंट कर दिए। तो पेमेंट कर रहा हूँ तो मेरे पास से पैसा जा रहा है, लेकिन कहाँ से पैसा जा रहा है, चेक दे रहा हूँ तो पैसा मेरे बैंक से जा रहा है। और बैंक मेरे लिए क्या है, बैंक भी मेरे लिए एसेट है। और जब चेक पे करूँगा तो ऑब्वियसली मेरा बैंक क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, यानी मेरा एसेट डिक्रीज हो जाएगा। तो बैंक एसेट है, एसेट डिक्रीज हो रहा है। एक एसेट इंक्रीज हो रहा है, दूसरा एसेट डिक्रीज हो रहा है। कानून की किताब ये कहती है कि अगर कोई एसेट इंक्रीज हो जाए तो उसे लेफ्ट पेज पर लिख दीजिएगा, यानी डेबिट साइड पर लिख दीजिएगा। कानूनी किताब ये भी कहती है कि अगर कोई एसेट डिक्रीज हो जाए तो उसे क्रेडिट यानी राइट पेज पर लिख दीजिएगा। तो बैंक भी एसेट है लेकिन ये एसेट डिक्रीज हो रहा है तो ये आ जाएगा मेरे राइट पेज पर। यानी मोटर व्हीकल को मैं लिखूंगा अपने रजिस्टर के लेफ्ट पेज पर और बैंक को लिखूंगा अपने रजिस्टर के राइट पेज पर। अब कैसे लिखना है वो बहुत बात की बात है, फिलहाल अभी कॉन्सेप्ट समझिए कि कौन सी चीज़ कब कहाँ लिखी जाएगी, कैसे लिखी जाएगी, वो बहुत बात की बात है, ठीक है।
The owner of a business invested more money in the business five thousand dollar. मालिक को लगा कि यार पैसे कारोबार में थोड़े कम पड़ रहे हैं, कारोबार को हमें ग्रो करना चाहिए, तो एक काम करते हैं, घर से और पैसा लेकर आते हैं और वो लाकर कारोबार में इन्वेस्ट कर देते हैं। तो 5 जनवरी को ओनर अपने घर गया और घर से फाइव थाउजेंड डॉलर से वो लाया, उसने लाकर वो पैसा कारोबार के बैंक में या कारोबार में वो पैसा क्या कर दिया, इन्वेस्ट कर दिया। तो कारोबार में पैसा क्या हो गया, बढ़ गया या कम हो गया? तो ऑब्वियसली जब मालिक घर से पैसा लेकर आएगा, घर में तो पैसा कम हो जाएगा। Accounting घर के लिए नहीं हो रही, Accounting कारोबार के लिए हो रही है। तो कारोबार में पैसा क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, यानी बढ़ जाएगा। और अगर पैसा बढ़ जाए तो पैसा क्या है, एसेट है, ठीक है। तो आपके बैंक में पैसा क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। बैंक क्या है, एसेट है, एसेट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। और मालिक अपने घर से लाकर इन्वेस्टमेंट कर रहा है। भाई देखिए कितना प्यारा सा लफ्ज़ है इन्वेस्टेड। तो आपको मैंने एक बात समझाई थी कि मालिक की इन्वेस्टमेंट के लिए हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ये आगे घूम फिर के capital. तो मालिक की इन्वेस्टमेंट के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है capital का, ठीक है। Capital क्या है, ओनर्स इक्विटी है। और जब मालिक घर से पैसा लाकर कारोबार में मजीद लगा रहा है तो मालिक की इन्वेस्टमेंट यानी capital मजीद इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पहले उसने एटी थाउजेंड लगाए थे, अब फाइव थाउजेंड और लगा दिए तो उसकी इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। तो capital ओनर्स इक्विटी है और ओनर्स इक्विटी इंक्रीज हो रही है। रूल वही है कि बैंक एसेट है, एसेट इंक्रीज हो रहा है। एसेट अगर इंक्रीज हो जाए तो डेबिट यानी लेफ्ट पेज पर लिख दीजिए, और capital ओनर्स इक्विटी है, ओनर्स इक्विटी इंक्रीज हो रही है। Capital अगर इंक्रीज हो जाए तो वो क्रेडिट यानी कि राइट पेज पर लिख दीजिएगा, ठीक है जनाब। Okay, the owner of a business took an unused motor vehicle for personal use dollar one thousand. मालिक कारोबार से अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए एक कोई पुरानी गाड़ी रखी हुई होगी, सही है, वो इस्तेमाल नहीं हो रही थी, कभी लाए होंगे कारोबार में, तो वो गाड़ी मालिक अपने कारोबार से निकाल कर अपने घर लेके कि चलो घर के ही काम में आ जाए, कारोबार में इस्तेमाल नहीं हो रही, सही है जनाब। तो अब यहाँ पर भी दो चीज़ों पे आपके इफ़ेक्ट पड़ेगा, एक तो मालिक की इन्वेस्टमेंट पे इफ़ेक्ट पड़ेगा और एक मालिक की गाड़ी पे इफ़ेक्ट पड़ेगा, ठीक है। पहले बात करते हैं मालिक की गाड़ी की। मोटर व्हीकल क्या है, एसेट है। अभी पिछली ट्रांजैक्शन, पिछले से पिछली ट्रांजैक्शन में हमने बात की थी कि आपने मोटर व्हीकल बाय किया था, तो मोटर व्हीकल क्या है, एसेट है। लेकिन जब आपने बाय किया था तो उस वक्त आपके पास एसेट क्या हुआ था, इंक्रीज हुआ था। लेकिन अब आपके पास एसेट क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि आप कारोबार से वो एसेट अपने घर लेकर जा रहे हैं, तो कारोबार से एसेट क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, मोटर व्हीकल डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। और मालिक की इन्वेस्टमेंट पहले जितनी थी, पहले उसने एट था, सॉरी, एटी थाउजेंड डॉलर लगाए थे, फिर फाइव थाउजेंड डॉलर और लगाए थे, तो जितना पैसा मालिक घर से लाकर कारोबार में इन्वेस्ट करता है, मालिक की इन्वेस्टमेंट उतनी बढ़ती चली जाती है। लेकिन जब मालिक कारोबार से कुछ निकाल कर घर ले जाएगा, जैसे एटी फाइव थाउजेंड डॉलर हो गए थे, अब अगर वो वन थाउजेंड डॉलर्स निकाल कर घर ले जाता है तो क्या अब भी वो एटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स का ही मालिक है कारोबार में? तो इसका जवाब होगा नहीं, कि मालिक तो पैसा घर ले गया। जब मालिक पैसा कुछ या कोई भी चीज़ कारोबार से निकाल कर घर ले जाएगा तो अब कारोबार में उतनी चीज़ ही नहीं रही, तो वो उतने का मालिक भी नहीं रहा, तो उसकी जो इन्वेस्टमेंट है वो कम हो जाएगी।
ठीक है जनाब, यानी मालिक का जो capital है वो डिक्रीज़ हो जाएगा। और जब मालिक पर्सनल यूज़ के लिए कुछ भी, ज़ाती इस्तेमाल के लिए कुछ भी लेकर जाता है कारोबार से, तो उसके लिए एक पर्टिकुलर लफ्ज़ आपको मैंने पढ़ाया था, वो है ड्राइंग। ठीक है, तो ड्राइंग से ओनर्स इक्विटी, मालिक की इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगी, डिक्रीज़ हो जाएगी। सही जनाब, अब रूल पर आते हैं। मोटर व्हीकल एसेट है, एसेट क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। एसेट अगर डिक्रीज हो जाए तो कहाँ लिखना है, क्रेडिट साइड पर। ठीक है, ये क्रेडिट साइड पर। अब आप बोलें सर क्रेडिट का मतलब तो राइट होता है, तो ये यहाँ आता है। अरे भाई ये सिर्फ समझाने के लिए मैंने बताया, ठीक है, ये पेज मैंने नहीं बताया, जब मैंने, मैंने आज यहाँ पे लेफ्ट पेज और राइट पेज नहीं लिखा, ये सिर्फ समझाने के लिए बताया कि ये मोटर व्हीकल है, एसेट है, एसेट डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज होगा तो राइट पेज पर लिखें, तो जो भी आपका राइट पेज होगा आप इसे वहाँ लिखेंगे। ठीक, ड्राइंग क्या है, ड्राइंग ओनर्स इक्विटी है और ओनर्स इक्विटी भी डिक्रीज हो रही है। ड्राइंग ओनर्स इक्विटी है, ओनर्स इक्विटी अगर डिक्रीज हो जाए तो कहाँ लिखना है, डेबिट साइड पर, डेबिट साइड पर। ठीक है, तो मोटर व्हीकल क्रेडिट पेज पर आ जाएगा यानी राइट पेज पर, और ड्राइंग जो है वो लेफ्ट पेज पर यानी डेबिट पेज पर। सही जनाब। अच्छा, the owner of a business took cash from bank for personal use, बिल्कुल वही ट्रांजैक्शन जो पीछे थी। सात तारीख को मालिक ने अपने बैंक से पैसा निकाला वन थाउजेंड डॉलर, और पैसा निकाल कर मालिक कहाँ ले गया, घर ले गया। सही है भाई, बहुत सिंपल सी ट्रांजेक्शन है। मालिक बैंक से पैसा निकाला तो मालिक का बैंक जो है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, है ना। बैंक से पैसा निकाल रहा है तो मालिक का बैंक क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। और फिर वही बात कि जब मालिक पर्सनल यूज़ के लिए कुछ भी कारोबार से विड्रॉ करता है तो उसे हम कहते हैं ड्राइंग। और इससे मालिक का जो capital है, यानी जब मालिक एक हज़ार डॉलर और घर लेकर चले जाएगा तो मालिक की इन्वेस्टमेंट कारोबार से और क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। भाई आप खुद सोचिए, आप जब कारोबार में घर से लाकर कुछ चीज़ लगाते रहेंगे लगाते रहेंगे तो आपके कारोबार में आपकी इन्वेस्टमेंट क्या होती रहेगी, बढ़ती रहेगी। लेकिन जैसे जैसे आप कारोबार से चीज़ें निकाल कर घर लेकर जाते रहेंगे तो कारोबार से आपकी इन्वेस्टमेंट क्या होती रहेगी, कम होती रहेगी। तो यहाँ पर भी आप एक हज़ार डॉलर घर लेकर तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो कम हो जाएगी, यानी कि ड्राइंग की वजह से आपकी ओनर्स इक्विटी डिक्रीज हो जाएगी। बैंक एसेट है, एसेट डिक्रीज हो रहा है, एसेट अगर डिक्रीज हो जाए तो क्रेडिट यानी राइट पेज पर लिख दीजिएगा। ड्राइंग ओनर्स इक्विटी है, ओनर्स इक्विटी भी डिक्रीज हो रही है, ओनर्स इक्विटी अगर डिक्रीज हो जाए तो डेबिट यानी कि लेफ्ट पेज पर लिख दीजिएगा। ठीक है, अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पर रुकता हूँ और आपको एक छोटी सी बात, बात एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि अब तक आपने जितनी भी ट्रांजैक्शंस देखी हैं, इन तमाम ट्रांजैक्शंस में गौर कीजिएगा कि कुछ ना कुछ लेफ्ट पेज पर आ रहा है और कुछ ना कुछ राइट पेज पर आ रहा है। कोई ट्रांजैक्शन ऐसी नहीं है जिसमें दोनों ही एलिमेंट्स, हर ट्रांजैक्शन में आपको दो दो इफेक्ट नजर आए, एक लेफ्ट पे और एक राइट पे, एक डेबिट में एक क्रेडिट में, एक डेबिट में एक क्रेडिट है। कोई ऐसी ट्रांजैक्शन आपको नज़र नहीं आई जिसमें एक एलिमेंट हो, यानी सिर्फ एक चीज़ पे इफेक्ट पड़ रहा है। पहली बात ऐसा नहीं हुआ। और अगर कोई ऐसी ट्रांजैक्शन आई जिसमें दो चीज़ें हैं तो दोनों डेबिट में नहीं आए और दोनों क्रेडिट में नहीं आए। यानी कहना ये चाहता हूँ कि जो हमने शुरू में डिस्कस किए थे डबल एंट्री सिस्टम, तो डबल एंट्री के मायने यही थे। क्या मायने थे कि जब आप कोई ट्रांजैक्शन परफॉर्म करेंगे तो उस ट्रांजैक्शन से कितनी चीज़ों पे इफेक्ट पड़ेगा, एटलीस्ट दो अकाउंट्स पे इफेक्ट पड़ेगा, यानी एटलीस्ट दो चीज़ों पे इफेक्ट पड़ेगा।
जिनमें से एक चीज़ लेफ़्ट पेज पर लिखी जाएगी और दूसरी चीज़ राइट पेज पर लिखी जाएगी, यानी एक अकाउंट जो है वो डेबिट किया जाएगा और एक अकाउंट जो है वो क्रेडिट किया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि एक ही किसी एक अकाउंट पे इफेक्ट पड़ेगा, ऐसा नहीं होगा। और ऐसा भी नहीं होगा कि अगर दो अकाउंट है तो दोनों डेबिट में हो और अगर दो अकाउंट है दोनों क्रेडिट में हो, ऐसा भी नहीं होगा। एक डेबिट में होगा और एक क्रेडिट में होगा लाजमी तौर पर, हमेशा ऐसा होगा। अगर ऐसा नहीं होता है तो इट मीन्स कि आप एंट्री समझने में कोई गड़बड़ कर रहे हैं, आपको एंट्री प्रॉपर्ली समझ में नहीं आ रही कि सर दो लफ्ज़ तो नज़र आ रहे हैं मुझे और दोनों डेबिट में आ रहे हैं, ऐसा मुमकिन नहीं होगा। ठीक है, तो डबल एंट्री का कॉन्सेप्ट ही यही है, जो हम इस सिस्टम हम पढ़ रहे हैं डबल एंट्री सिस्टम, इस सिस्टम के मायने यही है कि जब आप कोई ट्रांजैक्शन करेंगे तो उससे दो अकाउंट्स पे इफेक्ट पड़ेगा कम से कम, और एक अकाउंट जो है वो डेबिट में जाएगा और दूसरा अकाउंट जो है वो क्रेडिट में जाएगा लाजमी तौर पर। तो ये था आज का लेक्चर, इसी को हम कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह अब हम अपने अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।